आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi friends, so आज का हमारा क्वेश्चन है what are plastidoribosome. Okay, so plastidoribosome क्या है तो ये हमको बोलना होगा। सो बेसिकली प्लास्टिडोराइबोसोम क्या है ना, these are the seventy S ribosome जो प्रेजेंट होता है कहाँ पर ना, हमारा प्लास्टिड में प्रेजेंट होता है, ठीक है। So these are seventy S ribosomes जो कि प्रेजेंट होता है in the plastid. Okay, plastid में जो प्रेजेंट होता है उसको हम बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके बाद दोनों टर्म हमको डिस्कस करना है, एक होता है प्लास्टिड और दूसरा होगा राइबोसोम, ठीक है। तो पहले हम प्लास्टिड देखते हैं। तो प्लास्टिड क्या है ना, ये माइटोकॉन्ड्रिया की तरह ही एक डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनेल होता है, ठीक है। डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनेल होता है और इसका जो साइज, सॉरी कलर और पिगमेंट के बेसिस पे ये तीनों टाइप का होता है हमारा प्लास्टिड। एक होता है हमारा ल्यूकोप्लास्ट, दूसरा होता है हमारा क्रोमोप्लास्ट जो कि ग्रीन, सॉरी जो ल्यूकोप्लास्ट है वो कलरलेस होते हैं और जो क्रोमोप्लास्ट है इसका ऑरेंज या फिर रेडिश कलर होता है और लास्ट में आता है द क्लोरोप्लास्ट जो कि ग्रीन कलर का होता है, ठीक है। So these are the three types of plastid, ठीक है। और प्लास्टिड क्या है ना, ये डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनेल है। तो ये जो प्लास्टिड में जो सेवेंटी एस राइबोसोम होता है उसको बोलते हैं प्लास्टिडोराइबोसोम। अभी राइबोसोम क्या होता है, ठीक है, ये राइबोसोम, राइबोसोम क्या है ना, ये एक मेम्ब्रेन लेस ऑर्गेनेल है, ठीक है, मतलब इसमें कोई भी मेम्ब्रेन नहीं रहता है। So it is a membrane less एक ऑर्गेनेल है। और ये जो राइबोसोम है, राइबोसोम में दो सब यूनिट होता है, एक होता है हमारा लार्जर सब यूनिट और दूसरा होता है हमारा स्मॉलर सब यूनिट, और ये एक दूसरे के ऊपर रहता है, ठीक है। अच्छा, और ये राइबोसोम हमारा दो टाइप का होता है, ठीक है। क्या क्या होता है, एक होता है सेवेंटी एस एंड दूसरा होता है हमारा एट्टी एस। और ये जो एस है it stands for sedimentation coefficient, जो कि राइबोसोम का डेंसिटी और साइज मेजर करते हैं, ठीक है। अभी ये जो सेवेंटी एस टाइप है ये जनरली हमारा कहाँ पर होता है ना, प्रोकैरियोट्स में होता है, ठीक है। और ये जो एट्टी एस टाइप है ये होता है हमारा यूकैरियोट्स में, ठीक है। पर जो माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड है, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड, ये दोनों में ही क्या होता है ना, दे कंटेन, ये दोनों ही कंटेन करते हैं सेवेंटी एस राइबोसोम, ठीक है, सेवेंटी एस राइबोसोम कंटेन करते हैं। सो, इसलिए ये जो सेवेंटी एस राइबोसोम जो प्लास्टिड में होता है उसको ही हम बोलते हैं प्लास्टिडोराइबोसोम। ओके, सो यही था हमारा answer. Thank you friends for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।